जैसे ही आप WhatsApp पे किसी से चैट करते हैं तो अचानक से ये आ जाता है आपका, ठीक है, your updated message new message will be disappear. Disappearing message क्या होता है, ठीक है, ये लाइन क्यों आ जाता है? किसी किसी में चैटिंग पे आपका घड़ी का निशान भी आ जाता है। तो आज मैं वीडियो बताऊंगा कि ये क्या होता है, ये घड़ी का निशान क्यों आता है और चैट करते करते अचानक से ये क्यों लिखाने लगता है, ठीक है, और आपका 24 घंटा के अंदर गायब क्यों हो जाता है, सारा चैट डिलीट क्यों हो जाता है। अगर आप WhatsApp पे बात करते हैं, WhatsApp पे चेक करते हो, किसी से बात करते हो, उसका पुराना मैसेज अगर रीड करते हो, देखते हैं कि अरे पुराना मैसेज तो गायब हो गया, आपके पास से भी गायब हो गया, उसका मैसेज भी भेजा हुआ गायब हो गया, आपका मैसेज भी गायब हो गया। तो ये आपका मैसेज गायब क्यों हो जाता है और किसी से चैट करते हैं तो यहाँ पे अचानक से ये क्यों लिखा जाता है, यहाँ घड़ी का निशान क्यों बन जाता है। तो आज वीडियो में बताऊँगा कि ये क्या होता है और ये कैसे सही हो सकता है, ठीक है। सबसे पहले अगर WhatsApp खोल लीजिएगा तो इसको क्या कहते हैं, मैसेज टाइमर कहते हैं, ठीक है। जैसे कि आपका अलार्म रहता है तो वैसे ही ये टाइमर रहता है, ठीक है। तो ये क्या होता है, इसको कैसे बंद कर सकते हैं और कैसे ओपन कर सकते हैं, तो इसका क्या यूज़ है सब वीडियो में बताऊंगा। तो मान लीजिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ, इस पर घड़ी का निशान है, तो ये देखिए 24 आवर का ये लिखा हुआ है। जैसे कि 24 घंटा में जो भी मैं इससे बात करूँगा, ये मुझे मैसेज करेगा या मैं इसको मैसेज करूँगा, तो ये सारा चैट जो है 24 घंटा के अंदर मेरे पास से भी डिलीट हो जाएगा और इसके पास से भी डिलीट हो जाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ से टाइमर लगता है। यहाँ पे मैं और डिटेल में बता देता हूँ। जैसे किसी का भी चैट ओपन करके आप स्वाइप करके नीचे आते हैं तो यहाँ पे देखिए डिसअपियरिंग मैसेज होता है, मतलब मैसेज अपने आप गायब होना, ठीक है। तो डिसअपियरिंग मैसेज पे जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए मैसेज टाइमर लिखा हुआ है, तो देख सकते हैं मैसेज टाइमर 24 our है, सात सेवन डेज़ है, नाइनटीन डेज़ है, ठीक है। तो यहाँ पे इतने दिन के लिए टाइमर रहता है। अगर 90 दिन का टाइमर लगाते हैं तो 90 दिन का जो भी पुराना चैट है वो डिलीट हो जाएगा, ठीक है। अगर 24 घंटा का है तो मान लीजिए एक दिन बात किए, अगले दिन जो भी बात करेंगे फिर पिछला जो एक दिन का बात है वो डिलीट हो जाएगा, अपने आप गायब हो जाएगा। तो अगर इसको आप ऑफ़ करना चाहते हैं तो यहाँ से ऑफ़ भी कर सकते हैं, अगर ये आप लगाना चाहते हैं तो लगा भी सकते हैं। तो बस यहाँ पे जैसे ही ऑफ़ कीजिएगा तो ये देखिए घड़ी का निशान हट जाएगा। जैसे ही ऑफ़ कीजिएगा तो घड़ी का निशान भी हट जाएगा। यहाँ पे देखिए एक नोटिफिकेशन भी आ जाएगा, your turn off disappearing message. यहाँ पे देखिए मेरा डिसअपियरिंग मैसेज भी टर्न ऑफ हो गया है। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.